क्या विधानसभा चुनाव से पहले बीजेपी में मचेगी भगदड़? क्या Haryana में अपने ही बन जाएँगे बीजेपी की हार की वजह? क्या अपनों की नाराजगी बीजेपी को पड़ेगी भारी? क्या Haryana में जीत की हैट्रिक नहीं लगा पाएगी बीजेपी? जिस तरह से बीजेपी के अपने ही नेता पार्टी नेतृत्व से नाराज चल रहे हैं, उसके बाद से ऐसे कयास लगना तो लाजमी है। तो इस रिपोर्ट में हम Haryana चुनाव से पहले बीजेपी में मची बगावत की बात करेंगे कि कैसे विपक्ष के साथ-साथ बीजेपी के अपने ही पार्टी की टेंशन को बढ़ा रहे हैं और अपनी ही पार्टी को नुकसान पहुँचा सकते हैं, ऐसे कयास यहाँ लग रहे हैं। नमस्कार, मैं हूँ अंशिता। तो शुरुआत बीजेपी के एक मंत्री के बयान से ही कर लेते हैं, जिन्होंने साफ-साफ शब्दों में कह दिया है कि अगर उनका टिकट काटा गया तो वो शांत नहीं बैठेंगे और उसी सीट से चुनाव लड़ेंगे। दरअसल मंत्री Ranjit Singh Chautala ने बगावत का बिगुल फूंक दिया। उन्होंने चुनौती भरे अंदाज में कह दिया है कि वो रानिया सीट से हर हाल में चुनाव लड़ेंगे। अब Ranjit Singh Chautala के बयान से Haryana का सियासी पारा गर्मा गया है, क्योंकि वो मंत्री हैं और कांग्रेस से ही बीजेपी में जो है शामिल हुए थे। ऐसे में अगर वो नाराज होंगे तो कहीं ना कहीं बहुत सारे सवाल भी खड़े हो जाएँगे और दूसरी चीज बीजेपी के लिए टेंशन भी हो सकती है। वो भी हम आपको आगे इस रिपोर्ट में बताएँगे कि बीजेपी के लिए क्या टेंशन हो सकती है। तो Ranjit Singh Chautala ने अपने समर्थकों के साथ बैठक के बाद ये ऐलान किया। रानिया विधानसभा सीट से बीजेपी टिकट देती है तो ठीक, वरना बीजेपी अपना देख ले। उन्होंने आगे कहा कि अगर टिकट नहीं मिला तो भी वो रानिया से चुनाव जरूर लड़ेंगे और जीत कर दिखाएँगे ही दिखाएँगे। चौटाला ने यह भी कह दिया कि वो चौधरी देवीलाल के बेटे हैं, प्रदेश की 90 विधानसभा सीटों पर उनका भी जनाधार है। तो जैसा कि हम आपको बता चुके हैं कि Ranjit Singh Chautala ने यह बयान अपने समर्थकों के सामने दिया था। ऐसे में अपने समर्थकों के सामने उनके इस बयान के कई मायने निकाले जा रहे हैं। जानकार ये भी दावा कर रहे हैं कि ऐसा करके उन्होंने बीजेपी के सामने अपना शक्ति प्रदर्शन किया है और वो पार्टी को अपनी ताकत दिखाकर उस पर दबाव बनाना चाहते हैं। दावा तो ये भी किया जा रहा है कि उन्होंने विपक्ष को भी इशारा दे दिया है कि अगर बीजेपी ने उन्हें टिकट नहीं दिया तो जो भी उन्हें इस सीट से टिकट देगा वो उसके साथ आ सकते हैं। और आप जानते ही हैं कि अगर वो कांग्रेस में वापसी करेंगे तो ये उनकी घर वापसी होगी, जैसा कि हम आपको बता चुके हैं। तो इसके बाद से जानकार कह रहे हैं कि जो बीजेपी मजबूत होने के लिए और चुनावी जंग जीतने के लिए गठबंधन कर रही है, वही गठबंधन अब उसके गले की फांस बन रहा है, क्योंकि बीजेपी ने गोपाल कांडा की Haryana लोकहित पार्टी के साथ गठबंधन करने का प्लान बनाया है। सीएम नायब सिंह सैनी इसका ऐलान भी कर चुके हैं। अब यही गठबंधन बीजेपी में अंदरूनी बगावत के सुर तेज कर सकता है और बगावत की वजह बन सकता है।
दरअसल इस तरह के कयास इसलिए लग रहे हैं क्योंकि गोपाल कांडा के भाई गोविंद कांडा ने अपने बेटे धवल कांडा को सिरसा की रानिया विधानसभा सीट से उम्मीदवार बनाने की घोषणा कर दी है और इसी से Ranjit Singh Chautala नाराज हो गए हैं और इस खबर के आते ही मंत्री ने बगावत का बिगुल फूंक दिया है। उन्होंने चुनौती भरे अंदाज में यहां तक कह दिया है कि वो रानिया सीट से हर हाल में चुनाव लड़ेंगे। उन्होंने कहा कि बीजेपी के निर्णय का इंतजार करेंगे और अगर पार्टी से सकारात्मक संदेश नहीं आता है तो इसके बाद फैसला लेंगे। अब इसके बाद वो क्या फैसला लेंगे ये आप भी जानते हैं। जाहिर है जब एक बार वो कांग्रेस से सीट ना मिलने पर नाराज हो सकते हैं तो यही चीज अगर बीजेपी उनके साथ करेगी तो वो बीजेपी से भी नाराज हो सकते हैं और दल बदल कर सकते हैं। तो Haryana सरकार में बिजली मंत्री Ranjit Singh Chautala ने गोपाल कांडा को भी चुनौती दी है। उन्होंने ये भी कहा है कि रानिया सीट से हम तो जीतेंगे ही, लेकिन सिरसा से गोपाल कांडा इस बार जरूर हारेंगे। यानी रणजीत चौटाला ने एक तरह से बीजेपी को चेतावनी दे दी है और कह दिया है कि गोपाल कांडा की पार्टी से अगर गठबंधन किया तो उसका ही नुकसान होगा, यानी कि बीजेपी का ही नुकसान होगा। गोपाल कांडा एनडीए में आते भी हैं तो भी रणजीत समर्थक उन्हें चुनाव जीतने नहीं देंगे। यानी पहले ही जो है, जो बीजेपी में इस गठबंधन को लेकर बगावत के सुर तेज हो गए हैं, बीजेपी के अपने ही नाराज हो गए हैं। अगर बीजेपी नेतृत्व तब भी नहीं मानता है और ये गठबंधन करता है तो ये नाराजगी और बढ़ जाएगी और इसका नुकसान बीजेपी को होगा ही होगा। हर हाल में बीजेपी को ये गठबंधन जो है मुश्किल पैदा कर सकता है। तो रणजीत चौटाला के बागी तेवर को देखते हुए मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी से लेकर पूर्व सीएम और केंद्रीय मंत्री Manohar Lal Khattar जो है कवायद में लग गए हैं कि कैसे भी उनकी नाराजगी खत्म हो जाए और चौटाला मान जाएं इस सीट से चुनाव ना लड़ने के लिए। लेकिन चौटाला साफ-साफ कह रहे हैं कि रानिया सीट से तो वो ही चुनाव लड़ेंगे और वो किसी भी तरह का कोई समझौता नहीं करेंगे। तो अब सवाल ये उठता है कि रणजीत चौटाला की नाराजगी बीजेपी के लिए इतनी बड़ी जो है बात क्यों बन गई है, क्यों बीजेपी परेशान है और क्यों बीजेपी जो है उन्हें मनाने में जुट गई है। तो इसे समझने के लिए Ranjit Singh Chautala का राजनीतिक इतिहास भी समझना जरूरी हो गया है कि आखिर Ranjit Singh Chautala बीजेपी के लिए इतने जरूरी क्यों हो गए हैं कि मुख्यमंत्री हो या फिर दूसरे बीजेपी के दिग्गज नेता हो, सभी उनको मनाने में जुट गए हैं। तो आपको बता दें कि Ranjit Singh Chautala कांग्रेस से बीजेपी में शामिल हुए थे। नाराजगी की वजह से पिछले विधानसभा चुनाव में उन्हें टिकट नहीं मिली थी, उनकी यही नाराजगी की वजह रही थी। वहीं निर्दलीय ही वो रानिया सीट से मैदान में उतर गए थे। जब कांग्रेस ने उन्हें टिकट नहीं दिया तो वो रानिया सीट से निर्दलीय मैदान में उतर गए।
गोपाल कांडा के भाई गोविंद कांडा को उन्होंने करीब 9000 वोटों से चुनाव हराया था। उस वक्त गोपाल कांडा के भाई गोविंद कांडा को करीब 19,000 वोटों से उन्होंने चुनाव हरा दिया था। यानी कांग्रेस ने इनको टिकट नहीं दिया था, इससे ये नाराज हो गए और उन्होंने निर्दलीय जो है ताल ठोक दी और उसका भी फायदा इनको मिला। तो रणजीत चौटाला का रानिया विधानसभा सीट पर कितना प्रभाव है ये तो इसी से अंदाजा लगाया जा सकता है कि जब वो निर्दलीय चुनाव जीतने में सफल रह सकते हैं तो वो कुछ भी कर सकते हैं। तो चौटाला अगर बीजेपी से बागी होकर चुनावी मैदान में उतरते हैं तो बीजेपी के लिए रानिया सीट पर मुश्किल खड़ी हो जाएगी। जब वो पहले एक बार निर्दलीय उतर चुके हैं तो ऐसे में इस बार कहीं ना कहीं कांग्रेस तो बिल्कुल चाहेगी कि वो उनके पाले में आ जाए, क्योंकि कांग्रेस उनकी ताकत से वाकिफ है और इसीलिए कांग्रेस पूरी कोशिश में रहेगी कि अगर वो बीजेपी से नाराज होकर दूसरी राह तलाशते हैं तो उन्हें इस बार निर्दलीय नहीं जाना होगा, इस बार उन्हें जो है कांग्रेस ही सीट जो है टिकट दे देगी। तो इसलिए बीजेपी की कोशिश रणजीत चौटाला को मनाने की है। 2024 के लोकसभा चुनाव में रणजीत चौटाला हिसार सीट से बीजेपी प्रत्याशी थे और कांग्रेस के जयप्रकाश से वो हार गए थे। ऐसे में रंजीत सिंह किसी भी सूरत में रानिया सीट से पीछे नहीं हटना चाहते, क्योंकि वो जानते हैं कि वो सिर्फ रानिया सीट पर उनकी अच्छी खासी पकड़ है, कहीं और से अगर उन्हें जो है टिकट दिया जाएगा तो शायद उनका प्रदर्शन अच्छा नहीं रहेगा और ये इसी वजह से जो है वो एक सीट पर जो है टिके हुए हैं कि उन्हें यही सीट चाहिए। इसलिए माना जा रहा है कि रणजीत चौटाला कांग्रेस में भी जा सकते हैं, क्योंकि पूर्व सीएम भूपेंद्र सिंह हुड्डा के साथ उनके अच्छे संबंध भी बताए जाते हैं। अब ये तो हुई रणजीत चौटाला की बात कि क्यों रणजीत चौटाला ने बीजेपी की टेंशन बढ़ा रखी है और क्यों ऐसा कहा जा रहा है कि बीजेपी में भगदड़ मच सकती है, बीजेपी में बगावत के सुर तेज हो सकते हैं। तो इसके लिए रणजीत चौटाला के अलावा आप दूसरे दिग्गजों की भी बात कर लेते हैं। तो बीजेपी के एक और दिग्गज नेता कुलदीप बिश्नोई भी बीजेपी के लिए टेंशन बने हुए हैं, उनकी भी नाराजगी की खबरें सामने आ रही हैं। क्यों आ रही हैं, चलिए आपको बताते हैं। दरअसल कुलदीप बिश्नोई लोकसभा चुनाव में हिसार सीट से दावेदार थे, लेकिन बीजेपी ने क्या किया, बीजेपी ने रणजीत चौटाला को वहां से टिकट दे दिया। रणजीत चौटाला हिसार से लोकसभा का चुनाव हार गए और अपनी हार के पीछे उन्होंने साफ तौर पर कुलदीप बिश्नोई को जिम्मेदार बता दिया था। अब यहाँ गौर करने वाली बात यह है कि कुलदीप बिश्नोई भी कांग्रेस से ही बीजेपी में शामिल हुए हैं। दावा किया गया कि कुलदीप के विरोध के चलते आदमपुर विधानसभा, जहां कुलदीप के बेटे भव्य विधायक हैं, वहां बीजेपी पिछड़ गई। रंजीत ने आगे कहा था कि हिसार में कुलदीप किसी को आगे बढ़ते नहीं देखना चाहते। तो दूसरी तरफ कुलदीप बिश्नोई की नाराजगी लोकसभा टिकट नहीं मिलने को लेकर थी। कुलदीप इससे बेहद नाराज थे।
जो पूरे चुनाव में कायम रही। देखने को मिला कि कुलदीप ने चुनाव प्रचार से भी काफी दूरी बनाई थी। बाद में बीजेपी ने उन्हें यह कहकर साधने की कोशिश की कि उन्हें राज्यसभा भेज दिया जाएगा। इसके बाद से उनका नाम जो है, जब राज्यसभा चुनाव के उम्मीदवारों के ऐलान हो रहा था तो उस दौरान उनका नाम सबसे ऊपर माना जा रहा था कि बीजेपी इन्हें तो राज्यसभा भेजेगी भेजेगी। लेकिन जब Haryana में राज्यसभा का उपचुनाव हो रहा है तो बीजेपी ने कुलदीप की जगह कांग्रेस से ही आई किरण चौधरी को टिकट दे दिया। यहां भी कुलदीप बिश्नोई को साइडलाइन कर दिया गया। पहले उन्हें लोकसभा का टिकट नहीं दिया गया, उसके बाद उन्हें राज्यसभा का भी टिकट नहीं दिया गया और उनकी जगह जो टिकट दिए जा रहे हैं वो कोई बीजेपी के लोग नहीं हैं, वो उसी तरह कांग्रेस से बीजेपी में शामिल हुए हैं जैसे कि कुलदीप। तो इसके बाद से अब कुलदीप की नाराजगी की खबरें आने लगी हैं। कुलदीप के पिता भजनलाल Haryana के सीएम रह चुके हैं। इसके चलते कुलदीप को Haryana की दो दर्जन से ज्यादा सीटों पर प्रभाव माना जाता है। कुलदीप के एक बार फिर कांग्रेस में शामिल होने की खबरें भी अब आने लगी हैं। वैसे तो Haryana में इस साल की शुरुआत से ही बीजेपी को बड़े झटके लग रहे हैं। साल की शुरुआत में ही बीजेपी के दिग्गज नेता बृजेंद्र सिंह बीजेपी छोड़कर कांग्रेस में शामिल हो गए थे। जिस समय चौधरी वीरेंद्र सिंह ने बीजेपी से इस्तीफा दिया था, वो हिसार से बीजेपी के सांसद थे। चौधरी वीरेंद्र सिंह के कांग्रेस में जाने का नुकसान बीजेपी को हुआ और हिसार सीट उसके हाथ से निकल गई थी। इसके अलावा जो तीसरा नाम निकल कर आ रहा है वो अनिल विज का हो सकता है, क्योंकि अनिल विज जो है सीएम पद के दावेदार रहे हैं और उनको जो है पहले सीएम नहीं बनाया गया, उसके बाद उन्हें मंत्री भी नहीं बनाया गया, तो इससे वो खासा नाराज बताए जा रहे हैं और लगातार उनको साइड करने की कोशिश भी देखी जा रही है। इसी वजह से उनकी नाराजगी उभर कर अब आ सकती है। तो इस बार बीजेपी के सामने उसके अपने ही चुनौती बने हुए हैं। विपक्ष से तो पहले ही जो है, जो लोकसभा चुनाव में जो नतीजे आए हैं उससे पहले ही बीजेपी डरी हुई है, क्योंकि Haryana में विपक्ष ने पांच सीटों पर कब्जा जमाया है, जबकि उससे पिछले की बात करें तो 10 की 10 सीटों पर बीजेपी ही जीती थी। ऐसे में डेंट लग चुका है बीजेपी को और बीजेपी इस चीज को समझ चुकी है कि इस बार Haryana में जो विधानसभा चुनाव है उसमें मुकाबला काफी कड़ा होने वाला है। और इसी बीच अब जो खबर आ रही है कि उसके अपने भी बीजेपी के लिए मुसीबत बनते जा रहे हैं। तो इस रिपोर्ट में इतना ही। अब मुझे दीजिए इजाजत, देखते रहिए db live. नमस्कार।